Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi, जिसका आपको बहुत दिनों से इंतजार था कि weekly current affairs कब आएगी। तो आपको पता है वीक कंप्लीट होते ही मैं आपके सामने current affairs लेके आ जाता हूं। तो आज याद रखिए ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी से लेकर ट्वेंटी एट जैन तक सारी वीक के एमसीक्यू में डिस्कस कर दूंगा, current affairs को एमसीक्यू फॉर्म में डिस्कस कर दूंगा। लेक्चर को एंड तक देखना, याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया ओपन तक कवर किया है, मतलब अभी जो ट्वेंटी एट को इवनिंग में जो current affairs आई वहां तक कवर की गई है। इस लेक्चर के बाद कोई और लेक्चर देखना है क्या, कुछ लोगों के दिमाग में डाउट होता है अदर यूट्यूब चैनल्स को देखना है, बिल्कुल देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने सारे एमसीक्यू इस वीक के कवर कर दिए हैं। ओके, लेक्चर को एंड तक जरूर देखना अगर आपको मार्क्स स्कोर करने हैं आपके कमिंग एग्जाम्स में। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं एमसीक्यू फॉर्म में हम weekly current affairs start करते हैं। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आने के चांसेस भी बहुत ज्यादा है। अभी रिसेंटली किसी इंस्टीट्यूशन को have been selected has been selected for the Subhash Chandra Bose आपदा प्रबंधन पुरस्कार। ओके, डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड सुभाष चंद्र बोस का ये अवार्ड है 2024 में किस को दिया गया है, किसको इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में ये अवार्ड मिला है। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, आपको मार्क करना पड़ेगा। ऑप्शंस आपके सामने दिख रहे हैं, कंफ्यूज करने के लिए ए और बी देखिए, एक जगह 60 पैराशूट लिख दिया है, एक जगह मैंने 30 पैराशूट लिख दिया है, just to confuse you. Okay, but यहाँ पर मैं आपको डायरेक्टली करेक्ट आंसर बताऊंगा। Correct answer that is option number A, 60 parachute field hospital, that is at Uttar Pradesh. Okay, यार देखिए पहले का आंसर ऑप्शन नंबर ए है। डायरेक्ट इस तरह क्वेश्चन आएंगे और आपको डायरेक्टली मार्क कर देना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं, question number second, again a very interesting question. अभी रिसेंटली एक ज्वाइंट एयर एक्सरसाइज हुई, ओके, अरेबियन सी में एक्सरसाइज हुई और इसमें पार्टिसिपेट किया इंडिया ने, फ्रांस ने और यूएई ने। ओके, अब मैंने पूछा ये जो डेजर्ट एक्सरसाइज हुई है इसका नाम क्या है, जो अरेबियन सी में अभी रिसेंटली january 2024 में हुई है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, ओके, ईगल स्ट्राइक ऐसे करके मैंने ऑप्शंस दिए हैं just to confuse you. Okay, और इसका करेक्ट आंसर मैं आपको सीधे याद करा रहा हूं, आप सीधे करेक्ट आंसर याद करिए। करेक्ट आंसर है option number D, desert night. Okay, तो correct answer option number D है। ओके, मैंने आपको बताया तीनों कंट्री ने पार्टिसिपेट किया और ये एक्सरसाइज अरेबियन सी में अभी कंडक्ट की गई। Okay, next question number third में आते हैं। आपको पता होगा रामलला ट्वेंटी सेकेंड जैन को जिनका प्राण प्रतिष्ठा हुआ था, ट्वेंटी सेकेंड जैन को, तो राम मंदिर में रामलला आ चुके हैं। उसी दिन प्राइम मिनिस्टर ने आफ्टर गोइंग फ्रॉम अयोध्या के बाद आने के बाद उन्होंने एक स्कीम लॉन्च की, प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना। ओके, और ये स्कीम लॉन्च होते ही एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि ये बाईस जनवरी को लॉन्च हो गई। ओके, मैंने पूछा ये स्कीम किससे रिलेटेड है, प्राइम मिनिस्टर लॉन्च की, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सूर्योदय है तो सनफ्लावर कल्टीवेशन ऐसे करके ऑप्शन दिए हुए हैं, बट करेक्ट आंसर है रूफ टॉप सोलर पैनल्स। याद रखिएगा रूफ के ऊपर सोलर पैनल्स लगाने की बात की गई है। इस स्कीम की मैं बात करूं तो यहाँ पे तो करेक्ट आंसर डी है। इनिशिएटिव स्कीम का नाम मैंने आपको बता दिया, january 2024 में मैंने बताया आपको जनवरी में स्कीम को लॉन्च किया गया। एजेंडा क्या है, एजेंडा तो एकदम क्लियर दिख रहा है कि एजेंडा क्या है इसका, that is electricity through solar energy. ठीक है, और खास बात याद रखिएगा, to install roof top solar panels, कितने, ऑन 1 करोड़, याद रखिएगा यहाँ पे लिखा रखा है on 1 crore, that is 10 million houses, that is very important. Okay, तो ये भी आपको याद रखना है कि install roof roof top solar panels on 1 crore, that is 10 million houses. So this is very important क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। ओके, तो ये आपको याद रखना है। Target beneficiaries of course poor और मिडिल क्लास पीपल जो है वो टारगेट बेनिफिशियरी है, उनका हाउस होल्ड बिल जो है वो कम आए, ये सरकार का टारगेट है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं, that is question number fourth, important question, question number fourth. Oscar की मैं बात कर रहा हूँ। अभी रिसेंटली एक ने फिल्म डायरेक्ट की है, डॉक्यूमेंट्री है जिसका नाम है टू किल अ टाइगर। अभी नॉमिनेट हो गई है ऑस्कर 2024 में, अब देखते हैं इसको ऑस्कर मिलता है कि नहीं, क्योंकि ये जिसने डॉक्यूमेंट्री की है, डायरेक्टर जो है वो इंडिया कैनेडियन है, ठीक है, इंडो कैनेडियन वो डायरेक्टर है। और इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इंडिया की झारखंड की ये स्टोरी एक ट्राइबल गर्ल की स्टोरी है, तो देखते हैं इसको मिलता है कि नहीं, बट ये क्वेश्चन आ सकता है आपसे, टू किल अ टाइगर तो ये डॉक्यूमेंट्री फिल्म है, इसके डायरेक्टर कौन है। ओके, ऑप्शंस आपके सामने दिए गए, I am directly going to the correct answers, में आपको याद हो सके। करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी निशा पाहुजा। ओके, आप देख सकते हैं मैंने उनके बारे में मेंशन भी कर रखा है, निशा पाहुजा के बारे में आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। जो डॉक्यूमेंट्री आई है देख सकते हैं, निशा पाहुजा जो है इंडो इंडो कैनेडियन है, फिल्म मेकर है, और टेंथ मार्च को देखते हैं क्या इनको अवार्ड मिलता है कि नहीं। और ये माइनर गर्ल जो है स्टोरी झारखंड की, वहाँ की ये स्टोरी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। क्यों? क्योंकि उड़ीसा के बहुत से स्टूडेंट्स देखते हैं इस वीडियो को। क्वेश्चन है, in which Indian state is the world's first black tiger safari, याद रखिए black tiger safari, first black tiger safari world की जो है स्टैब्लिश होने वाली है, तो ये कहाँ होने वाली है? अब मैंने हिंट तो दे दी आपको, उड़ीसा के बहुत सारे स्टूडेंट्स देखते हैं, तो कुछ लोग सोच रहे होंगे सर इसका आंसर बी उड़ीसा है, कंफ्यूज करने के लिए भी तो दे सकता हूं मैं, but yes the correct answer option B Orissa. Orissa में याद रखिएगा सिमलीपाल नेशनल पार्क आपने सुना होगा, उसी के पास में याद रखिए वर्ल्ड का पहला ब्लैक टाइगर सफारी जो है वो इनॉग्रेट होने वाली है। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने ये प्लान अनरिवील किया है। ओके, अब आप मुझे बताइए, ये जो सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है वहीं पर ये टाइगर सफारी बनाई जाएगी, आपको मुझे बताना है उड़ीसा के गवर्नर कौन है, who is the governor of Orissa, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। बिहार न्यूज में है, बिहार के नए सीएम आ गए हैं, सीएम के आगे वही सीएम थे, वापस सीएम बन गए हैं, आपको पता होगा उनका नाम क्या है, नीतीश कुमार जी। ओके, वहीं से रिलेटेड क्वेश्चन है कि कपूरी, कर्पूरी ठाकुर जो है वो किस स्टेट से बिलोंग करते हैं। अगेन मैंने हिंट दे दी है, इसलिए मैंने हिंट दे दी क्योंकि मैं इसको ऑलरेडी पढ़ा भी चुका हूँ, बिहार से वो बिलोंग करते हैं, याद रखिएगा। तो अभी रिसेंटली भारत रत्न दिया गया है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ, भारत रत्न पे आप लोग सोचोगे एक डिटेल वीडियो आप बनाइए, बिल्कुल बनाऊंगा, बट उससे पहले आप मुझे बताइए ये जो कर्पूरी ठाकुर है इनको भारत रत्न दिया गया है, ये कौन से नंबर का भारत रत्न इन्हें मिला है? मतलब फिफ्टी मिला है, फोर्टी सेवेंथ मिला है, कौन से नंबर का भारत रत्न इनको मिला है, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए कौन सी, कितने नंबर की पर्सनैलिटी इनको भारत रत्न दिया गया है, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, this is one of the important question for science and tech part. Which country landed the spacecraft, इसका नाम है स्लिम, स्पेसक्राफ्ट का नाम क्या है, SLIM, on the moon, becoming the fifth country to, fifth country क्यों? क्योंकि पहली कंट्री जो है वो है मतलब जो जो कर चुके हैं बताया तो मैं, सोवियत यूनियन है।
यूएसए है, चाइना है और इंडिया है। ओके, अब फिफ्थ कंट्री जो मून पे पहुँच चुकी है उसका स्पेसक्राफ्ट का नाम स्लिम है। कौन सी फिफ्थ कंट्री बनी है? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। बता दूँ ये काम कौन कर सकता है? ऑफकोर्स ये काम कर सकता है जापान। तो करेक्ट आंसर है option number C Japan. Japan की जो एरोस्पेस एजेंसी है, याद रखिए जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी, उसने ये टारगेट को अचीव कर लिया है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number eighth. Republic Day पे तो एक डिटेल वीडियो मैंने बनाया, आप लोगों ने बहुत प्यार भी दिया उस वीडियो को, याद रखिएगा। चीफ गेस्ट कौन से रहे, क्योंकि इस वीक पे वो भी रिपब्लिक डे भी था, तो पूछा गया रिपब्लिक डे जो सेवेंटी फिफ्थ रिपब्लिक डे बनाया गया उसमें चीफ गेस्ट कौन थे। I think that is very easy question, तो डिस्कशन भी ज़्यादा नहीं करना चाहिए। फ्रेंच के president Emmanuel Macron, that is option number C is the correct answer. Okay, next question, इस बार की थीम क्या थी? रिपब्लिक डे जो सेवेंटी फिफ्थ रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया गया 2024 में, इस बार की थीम क्या थी? ये भी बहुत आसान है क्योंकि इसको मैं डिस्कस कर चुका हूँ। आई होप बहुत लोगों ने मैं लेक्चर देख रखा हूँ, नहीं देख रखा हो तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, विकसित भारत, भारत लोकतंत्र की एक, लोकतंत्र की, लोकतंत्र की मातृका, ठीक है, that is mother of democracy. Okay, तो आपको याद रखना इस बार की थीम थी option number B is the correct answer. तो ये भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, तो आई होप आपको पता होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। आ, आपको पता होगा अभी इस बार बजट रखा जाने वाला है फर्स्ट फेब को, तो लोग बजट का इंतजार कर रहे होंगे। इसका मतलब मैं बजट पे भी वीडियो बनाऊंगा फर्स्ट फेब को, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पर एक हलवा सेरेमनी हुई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है वो हलवा बना रही है, आपको ऐसा लग रहा होगा वीडियो में। देखिए एक हलवा सेरेमनी बड़ा एसोसिएटेड है, मैंने पूछा किस इवेंट से रिलेटेड है, ऑप्शन इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन से, बजट से रिलेटेड, नेशनल वुमेन्स डे पर या रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन पर। ये हलवा सेरेमनी किससे रिलेटेड है आपको बताऊंगा मैं, हलवा सेरेमनी होती क्या है। देखिए इसका करेक्ट आंसर है बजट प्रिपरेशन से। एक्चुअली क्या होता है बताऊं, बजट के जिस दिन बजट रखा जाना जाता है उसके करीबन अप्रॉक्सीमेटली फाइव डेज पहले ये हलवा सेरेमनी होती है। एक रिचुअल है, एक एनुअल रिचुअल है जो होता है। यहाँ पर क्या होता है, बजट रखने से पहले, ठीक है, यहाँ पर जो लोगों ने काम किया उनको एक तरीके से हलवा जो है वो सर्व किया जाता है कि इन्वॉल्व करते हैं कि बजट प्रिपेयर हो चुका है तो उनके लिए हलवा वगैरह देते हैं। और इस दिन से याद रखिएगा उनको कट ऑफ भी कर दिया जाता है अदर लोगों से, क्योंकि बजट आने वाला है पाँच दिनों बाद, तो इसमें वो दूसरे लोगों को बता ना पाए बजट क्या है। ओके, तो ये अभी आपको पता होगा इंटरिम बजट आने वाला है हमारा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, जो फर्स्ट फेब को रखा भी जाएगा। इंटरिम बजट इसलिए क्योंकि आपको पता है इस बार लोकसभा इलेक्शन है तो कंप्लीट बजट नहीं आ सकता है, तो इंटरिम बजट आएगा। ओके, तो उससे पहले अभी हलवा सेरेमनी हुई है, तो याद रखिएगा हलवा सेरेमनी क्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is the national girl child day celebrated annually? Okay, national girl child day annually कब सेलिब्रेट किया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं कब सेलिब्रेट किया जाता है, डेट्स आपके सामने मेंशन है, बट इसका करेक्ट आंसर जो है याद रखना आपको, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे हम सेलिब्रेट करते हैं दैट इज ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को। Okay, correct answer option number C है।
Next question, question number twelfth, what is the significance of Parakram Diwas? अरे पराक्रम दिवस तो सबको पता होना चाहिए। पराक्रम दिवस हम सेलिब्रेट कब करते हैं ये भी पता होना चाहिए। ओके, ऑप्शंस आपके सामने हैं, ठीक है। आपको अपने फ्रीडम फाइटर नेताजी सुभाष चंद्र बोस का तो पता ही होगा। ट्वेंटी थर्ड जैन को हम बर्थ एनिवर्सरी मनाते हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस की, और उसी दिन हम पराक्रम दिवस को सेलिब्रेट करते हैं। करेक्ट आंसर क्या होगा? That is option number A, birthday of Netaji Subhash Chandra Bose. Okay, और ट्वेंटी थर्ड जैन को पराक्रम दिवस सेलिब्रेट किया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्वेश्चन है, who is the president of seventy eighth session of United Nation General Assembly? Important क्यों है? क्योंकि देख सकते हैं जो पर्सनालिटी दिख रहे हैं आपको, ये जो है वो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सेवेंटी एट सेशन के प्रेसिडेंट है। और याद है कि अभी ये इंडिया विजिट में आए, फाइव डेज की विजिट पे आए हुए, इसलिए मैंने डायरेक्टली आपसे Current Affairs में इनसे नाम पूछ लिया। ओके, ट्वेंटी सेकेंड जैन को ये इंडिया पर आए थे। इसका करेक्ट आंसर है option number A, Dennis Francis. याद रखिए, तो correct answer option number A है। और ये अभी न्यू दिल्ली आए थे फाइव डे विजिट पर, मैंने आपको बताया आपको एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राण प्रतिष्ठा सेरेमनी हुई, रामलला को हम राम मंदिर पे लेके आ गए हैं ट्वेंटी सेकेंड जैन 2024 में। मैंने पूछा ये प्राण प्रतिष्ठा जो है ये सेरेमनी किसने लेड की है? ओके, ऑप्शंस हैं, जस्ट टू कंफ्यूज यू, क्योंकि आपने देखा होगा पेज में सारे लोग थे, मतलब गर्भगृह में सारे लोग थे, तो इसलिए मैंने चारों ऑप्शंस दे दिए हैं, बट इसका करेक्ट आंसर जो है prime minister Narendra Modi. Okay, correct answer option number okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। In which city, direct question, static question है, in which city was the ninth edition of India's International Science Festival inaugurated? Okay, direct question है, ऑप्शंस आपके सामने, you have to mark the correct answer. Correct answer है option number B, Faridabad. Okay, तो correct answer option B Faridabad Haryana में, याद रखिएगा India's International Science Festival ninth edition जो है वो सेलिब्रेट किया गया। तो correct answer that is Haryana Faridabad. Okay, next question number sixteen में आते हैं। अभी आपको बताओ कास्ट बेस्ड सेंसस हुआ था कहां पर? That is at Bihar. Bihar के बाद कौन सा स्टेट जो है उसने इनिशिएट किया है कास्ट बेस्ड सेंसस को, मतलब इनिशिएट कर दिया, सिर्फ बोला नहीं है पॉलिटिकली, इनिशिएट भी कर दिया है। सेकंड स्टेट बन गया after Bihar to undertake this exercise. कौन सा स्टेट है? डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस तरह क्वेश्चन आएगा, ठीक है। आफ्टर बिहार कौन सा अदर स्टेट है? तो आंध्र प्रदेश से देख रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि Andhra Pradesh is the correct answer. Comment box में मुझे आंध्र प्रदेश के सीएम और आंध्र प्रदेश के गवर्नर दोनों का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। ओके, तो correct answer that is Andhra Pradesh. Okay, next question, ये इंपॉर्टेंट है। दकरा रैली आप यहां पर देख रहे होंगे, मैंने बोला who recently became the first Indian achieve a stage victory at a Dakar rally. Okay, so Dakar rally जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है। ऑफ रोड या ऑन रोड नहीं, ऑफ रोड एक स्पोर्टिंग इवेंट होता है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर वो इवेंट आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, इमेज मैंने बना रखी है और पहला इंडियन बना है जिसने इसको जीत लिया है।
तो कौन वो इंडियन बना है, इस तरह क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपके एग्जाम्स में डायरेक्टली, ऑप्शंस आपको पता है क्योंकि फर्स्ट इंडियन बने हैं। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हरित तोहा। याद रखिएगा केरल से बिलोंग करते हैं पर्सनैलिटी, है ना। देखिए मैंने लिखा off road motor sport event, याद रखिए motor sport off road motor sport event है, मैंने अभी आपको इमेज भी दिखाई, आपने देखी होगी। तो off road motor sport event है। हरित तोहा जो केरल से बिलोंग करते हैं उन्होंने ये इवेंट को अभी जीत लिया है और पहले इंडियन बन गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे जो आयुष मिनिस्टर हैं जिनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल। ओके, अभी इन्होंने फाउंडेशन स्टोन रखा है आयुष दीक्षा सेंटर का। ओके, किसका? आयुष दीक्षा सेंटर का। मैंने पूछा ये जो आयुष दीक्षा सेंटर है इसको सर्बानंद सोनोवाल ने फाउंडेशन जो रखा है वो कहाँ पर रखा है? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, Bhubaneswar, Delhi, Guwahati, Chennai. You have to mark the correct answer. Again Odisha के स्टूडेंट्स याद कर लो क्योंकि आपके ही स्टेट में भुवनेश्वर में याद रखिएगा इसको स्टैब्लिश किया गया है आयुष दीक्षा को। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय इंपॉर्टेंट स्टेट है कि नहीं? बिल्कुल इंपॉर्टेंट स्टेट है। 2024 में इनका फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया गया। किस दिन इनका फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया गया? नॉट थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन मैंने आपसे पूछ लिया है। फाउंडेशन डे इनका कब सेलिब्रेट किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। करेक्ट आंसर ट्वेंटी फर्स्ट जैन 2024 में। याद रखिएगा फिफ्टी सेकेंड स्टेटहुड एनिवर्सरी थी इनकी। कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ त्रिपुरा, ठीक है, त्रिपुरा की कैपिटल क्या है, मणिपुर की कैपिटल क्या है एंड मेघालय की कैपिटल क्या है। तीनों की कैपिटल प्लस इन तीनों के at present who is the CM, ठीक है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे त्रिपुरा के सीएम कौन है, मणिपुर के सीएम कौन है और मेघालय के सीएम कौन है, ठीक है। तो अभी रिसेंटली इनका स्टेटहुड एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई। ओके, नेक्स्ट है India Kyrgyzstan. Okay, India Kyrgyzstan की अगर मैं बात करूं तो recently joint special force exercise हुई है, इलेवेंथ एडिशन था, इसका नाम है खंजर। क्या नाम है इसका? खंजर 2024। खंजर 2024 जो है रिसेंटली इंडिया और कजाकिस्तान के बीच की एक्सरसाइज है। ओके, किर्गिस्तान सॉरी, है ना, के बीच की एक्सरसाइज है। तो मैंने पूछा ये एक्सरसाइज जो है, ठीक है, किन के कहां पर हुई है अभी 2024 में? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। करेक्ट आंसर है हिमाचल प्रदेश। तो याद रखिए डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, ठीक है। बकलोह जगह है हिमाचल प्रदेश में जहां पर एक खंजर 2024 की एक्सरसाइज जो है वो रिसेंटली कंडक्ट हुई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 में आते हैं। एक और एक्सरसाइज बता रहा हूँ। पहली एक्सरसाइज इसकी फर्स्ट एडिशन इंडिया में हुई थी, एक्सरसाइज साइक्लोन। ओके, जो सेकेंड एडिशन है 2024 की, मैंने पूछा है कौन सी कंट्री पार्टिसिपेट करती है एक्सरसाइज साइक्लोन में। This is one of the important question और मेरा मानना आपके कमिंग एग्जाम में इससे क्वेश्चन आएगा। एक्सरसाइज साइक्लोन किन दो कंट्रीज की एक्सरसाइज है? याद रखिएगा इजिप्ट में एक्सरसाइज हो रही है, इंडिया और इजिप्ट की एक्सरसाइज है। That is option number A is the correct answer. ये आपको याद रखना है, ये एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। इस बार इजिप्ट में हो रही है तो इंडिया में नहीं हो रही है, इसलिए मैं जगह नहीं बता रहा हूँ, बट इजिप्ट में हो रही है ये याद रखना है। ओके, और इंडिया और इजिप्ट की है। ओके, नेक्स्ट आप यहाँ पर देख रहे हो कटहल आपको दिख रही होगी, जो लोग नॉर्थ इंडिया से उसको कटहल के रूप में जानते हैं, अचार भी खाते होंगे कटहल का आप, ठीक है, बट इंग्लिश में क्या बोलते हैं वो पता होना चाहिए कि क्वेश्चन क्या है। Which fruit holds the title of biggest fruit in the world as of January 2024? सबसे बड़ा फ्रूट हम इसे कहते हैं, इसका नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, ठीक है। करेक्ट आंसर है दैट इज जैक फ्रूट। क्या नाम है इसका? Correct answer option number D, Jackfruit is the correct answer. Okay, और इसी को आप लोकल वर्ड में हम लोग कटहल कहते हैं, नॉर्थ इंडियन लोग जानते भी होंगे, और ये सबसे बड़ा फ्रूट अभी एट प्रेजेंट जनवरी तक तो यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, in the global ranking of stock market, ठीक है, by market capitalisation where does India stand currently. अभी इंडिया की रैंकिंग आई है, इंडिया ने हांगकांग को पीछे कर दिया है, इंडिया किस रैंक पे पहुँच गया global ranking stock market by market capitalisation? तो करेक्ट आंसर है इसका इंडिया रैंक फोर्थ पे पहुँच गया है, हमने हांगकांग को पीछे कर दिया है। तो अब इसी बात पे आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए रैंक वन पर कौन है। इंडिया की मार्केट कैपिटलाइजेशन के अकॉर्डिंग 4.33 ट्रिलियन डॉलर्स याद रखिएगा, इंडिया का इक्विटी मार्केट जो है मार्केट कैपिटलाइजेशन के अकॉर्डिंग ये वैल्यू है, बट आपको रैंक वन पर बताना कौन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आईसीसी मेंस ओडीआई टीम, अभी रिसेंटली आईसीसी ने डिक्लेयर की कौन ICC men's ODI team declare की, ओके, उसका कैप्टन किसे डिक्लेयर किया है? जबकि आपको पता होगा इस ओडीआई टीम को इस बार आईसीसी का जो वर्ल्ड कप हुआ क्रिकेट का फिफ्टी फिफ्टी ओवर का, उसको जीता है ऑस्ट्रेलिया ने, बट कैप्टन कौन बना है? कैप्टन यहाँ पर जो बने हैं वो है Rohit Sharma. Correct answer option number B, that is Rohit Sharma. तो रोहित शर्मा के जो फैन है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइए कि आप रोहित शर्मा के फैन हैं कि नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है international day of education, international day of education 2024 हम कब सेलिब्रेट करते हैं? अगेन डायरेक्टली डे मैंने आपसे पूछ लिया है, ऑप्शंस आपके सामने है। करेक्ट आंसर ट्वेंटी फोर्थ जनवरी। याद रखना नेशनल गर्ल चाइल्ड डे जिस दिन मनाते हैं उसी दिन हम इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन भी सेलिब्रेट करते हैं। Correct answer that is option number A, twenty fourth January. Okay, next question में आते हैं national voters day, this is very important. National voters day हम कब सेलिब्रेट करते हैं? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया 1950 और उसी दिन पर स्टैब्लिश हुआ था, इसलिए हम नेशनल वोटर्स डे उस दिन सेलिब्रेट करते हैं। ऑप्शंस आपके सामने हैं। करेक्ट आंसर है ट्वेंटी फिफ्थ जैन 1950 में, याद रखिएगा इलेक्शन कमीशन को स्टैब्लिश किया गया था, इसलिए ट्वेंटी फिफ्थ जैन को हम नेशनल वोटर्स डे सेलिब्रेट करते हैं। इस बार नेशनल वोटर्स डे 2024 की जो थीम थी वो थी nothing like voting I vote for sure. याद रखिए इस बार की थीम थी 2024 की। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, नेशनल टूरिज्म डे कब सेलिब्रेट करते हैं? 2024 में कब सेलिब्रेट किया गया? इसका करेक्ट आंसर है ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी। मतलब आप देख सकते हैं वोटर्स डे भी उसी दिन है, नेशनल टूरिज्म डे भी उसी दिन है। इस बार की जो थीम थी नेशनल टूरिज्म डे की वो है सस्टेनेबल जर्नी टाइमलेस मेमोरीज। याद रखिए sustainable journey and timeless memories जो है इस बार की थीम थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which foreign military contingent participated in Republic Day parade 2024? किसने पार्टिसिपेट किया रिपब्लिक डे में? आपको ही पता होगा चीफ गेस्ट कौन थे, फ्रेंच के प्रेसिडेंट थे, तो उन्हीं की फॉरेन मिलिट्री कंटीजेंट ने पार्टिसिपेट किया होगा। बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं और करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी ही है, French is the correct answer. चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है fourteenth edition of all India police commando competition recently held हुआ फोर्टीन्थ एडिशन में, सीधा पूछा है कहाँ हेल्ड हुआ, ऐसे क्वेश्चन डायरेक्टली आ जाते हैं just for the static current affairs. Correct answer Visakhapatnam है, that is option number B Visakhapatnam. Okay चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी recently this is important question, आने के चांसेस थोड़े ज्यादा हैं। एशियन मैराथन चैंपियनशिप 2024 हुई, उसमें गोल्ड मेडल किसने जीता है? उनकी इमेज मैंने यहाँ पर बना रखी है, अगर आप इमेज से पहचान सकते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं पहचान सकते इनका नाम है Maan Singh. Correct answer option number C है। डायरेक्टली याद कर लो, क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आएगा आपसे, ठीक है। Maan Singh is the correct answer. Okay, इन्होंने एशियन मैराथन चैंपियनशिप 2024 जो हांगकांग में हुई, उन मान सिंह ने जीत ली। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ICC men's 2020 cricketer of the year award किसको मिला है इस बार 2024 में? कौन बने ICC men's 2020 cricketer of the year? None other than आपको ही पता है सूर्य कुमार यादव, क्योंकि 2020 में सिर्फ उनका ही बल्ला चलता है। इंडियन टीम के प्लेयर हैं यानी कि सूर्य कुमार यादव। लड़कियों को नहीं पता है तो याद रखिएगा, आप इनकी इमेज देख सकते हैं, मैंने इमेज नहीं लगा रखी वरना आप पहचान जाते हैं, लड़के बहुत जल्दी पहचान जाते हैं इस पर्सन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कंफ्यूज करने के लिए मैंने इमेज लगा रखी है। Indian cricketer who won the ICC ODI player of the year award in 2023, याद रखिएगा ODI player of the year award 2023 किसको दिया गया है, ठीक है। ऐसे याद रखिए जो 2020 मैंने पूछा अभी आपसे सूर्य कुमार यादव वाला, ये भी आईसीसी मेंस 2020 2023 का अवार्ड है, याद रखिएगा 2023 कंप्लीट हुआ है ना, तो उसी का अवार्ड पूछा गया था। वैसे ही मैंने ओडीआई का आपसे पूछा है, ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसका correct answer ODI none other than Virat Kohli. तो जो विराट कोहली के फैन है वो भी कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, ये उनकी इमेज मैंने यहाँ लगा दी है। करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी विराट कोहली है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉली उमरीगर अवार्ड जो बीसीसीआई ने भी रिसेंटली अवार्ड्स दिए हैं 2024 में, 2022-2023 सीजन का, याद रखिएगा पॉली उमरीगर अवार्ड जो है, जो बेस्ट क्रिकेटर को मिलता है, वो अवार्ड बीसीसीआई ने किसको दिया है? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कुछ लोग ऑप्शन इमेज देख के बोलेंगे सर विराट कोहली, बट विराट कोहली तो ऑप्शन में ही नहीं दिया मैंने यार, तो मैंने कंफ्यूज करने के लिए आपको लगाया क्योंकि सबसे ज्यादा बार वो अवार्ड जीत चुके हैं, ठीक है। बट इसमें करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर है उन्हीं के एक तरीके से अपने आप को रोल मॉडल मानते हैं वो विराट कोहली को, ठीक है, और उनका नाम है शुभमन गिल। ओके, तो Shubman Gill is the correct answer. Okay, उनको इस बार 22-2023 का ये अवार्ड दिया गया है। ओके, और अभी ये सेरेमनी भी हुई थी हैदराबाद में, और हैदराबाद में ही हम टेस्ट मैच भी हार चुके हैं। ओके, और पहली बार हम टेस्ट मैच हैदराबाद में हारे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is set to receive the life time achievement award in BCCI award? Life time achievement award किसको दिया गया है 2024 में? ए, मतलब अभी जो हैदराबाद में सेरेमनी हुई, ऑप्शंस आपके सामने हैं, तो लाइफ टाइम अचीवमेंट तो उसी को मिलेगा जिसने कुछ अच्छा किया होगा। करेक्ट आंसर रवि शास्त्री। गाबा का टेस्ट उन्होंने जिताया था, आपको पता उन्होंने क्या जिताया था, he was a coach at that time. तो करेक्ट आंसर ऑप्शन भी that is Ravi Shastri. Okay, next question आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि अभी आपको पता होगा मेंस ऑस्ट्रेलियन ओपन का मेंस अभी सिंगल टाइटल जीत लिया है। क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है, who among the following won the Australia Open 2024 men's single title? This is an interesting question. अभी रिसेंटली इवनिंग में ही अपडेट हुआ है, पूरी तरीके से मेरी करंट पूरी तरीके से Updated रहती है, एक क्वेश्चन भी नहीं छोड़ता हूँ। ऑप्शंस आपके सामने हैं।
राफेल नडाल, जोकोविच, आप कोई भी ऑप्शन लगा सकते हैं, बट ऐसा मत लगाना, करेक्ट आंसर है जैनिक सिनर। ओके, तो याद रखिएगा Jannik Sinner is the correct answer. Image यहाँ पर बनी हुई है जैनिक सिनर की। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए जैनिक सिनर कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर डी। फिर ऐसे ही ऑस्ट्रेलियन ओपन का 2024 का वुमेन सिंगल टाइटल किसने जीता है, ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, <coughs> आप ऑप्शन पढ़ सकते हैं, but I am directly going to the correct answer. में आपको करेक्ट आंसर याद हो सके। करेक्ट आंसर है दैट इज सबलेंका, याद रखिएगा आर्याना सबलेंका जो है, ठीक है, उनकी इमेज यहाँ पर बनी हुई है, आर्याना सबलेंका ये है, ठीक है, ये पर्सनैलिटी है। ओके, और इन्होंने women single title Australian Open में जीत ली। ओके, ये करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है। कमेंट बॉक्स में ये किस कंट्री से बिलोंग करती हैं ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। और लास्ट क्वेश्चन आज का, ऑस्ट्रेलियन ओपन का 2024 मेंस डबल किसने जीता? अब कुछ लोग कह रहे होंगे सर ये तो हमने इंस्टाग्राम में बहुत देखा हुआ है, इसका करेक्ट आंसर रोहन बोपाना, ये तो थे ही। अब मुझे पता था आप लोग ये बोलोगे और आप सबने याद भी कर रखा होगा, ठीक है, बट अब देखो मैंने तीन ऑप्शन में रोहन बोपाना का नाम लिख दिया क्योंकि मेंस डबल जीता इन्होंने, ठीक है, टाइटल तो जीता नहीं है, मेंस डबल टाइटल जीता है। अब रोहन बोपाना के साथ तो तीन ऑप्शन और दिए गए हैं, अब वो कौन है? यही तो बात होती है जब हम लोग याद तो कर लेते रोहित बोपाना ने ऑस्ट्रेलियन ओपन में मेंस डबल जीत लिया, बट जो डबल वाला प्लेयर सेकंड प्लेयर उसका नाम हम भूल जाते हैं जल्दबाजी में, इसलिए वो नाम याद रखना है। उनकी इमेज जरूर बना रखी मैंने, बट आई होप बहुत सारे लोगों ने सिर्फ उनका ही नाम पढ़ा बट सेकंड पर्सनैलिटी का नाम नहीं देखा, तो इसलिए ये लेक्चर मैं आपके सामने लेके आया हूँ। Correct answer option number A Matthew Ebden, याद रखिएगा। तो option number A is the correct answer. Rohan Bopanna के साथ मैथ्यू एबडेन ने मेंस डबल टाइटल में, याद रखिएगा हमारे कोई इंडियन जीते हैं, इसलिए this is very important question. Okay, अब आप मुझे बताइए मैथ्यू एबडेन जो है वो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? यार रोहन बोपाना की इन्होंने हेल्प की है, इंडियन प्लेयर हैं, तो ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं ये भी आप मुझे बताइए। ओके, और यहाँ पर सारे एमसीक्यू कंप्लीट कर दिए मैंने weekly current affairs के। याद रखिएगा आप देख रहे होंगे किस तरह इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, कोई टाइम वेस्ट नहीं करता हूं, इधर उधर की बातें नहीं करता हूं, ये इनिशिएटिव मेरा रहता है सिर्फ टू द पॉइंट डिस्कशन करने के लिए। ओके, ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, सिर्फ गो थ्रू करके चले जाना है, एग्जाम में मार्क्स डायरेक्ट स्कोर हो जाएंगे। ओके, ये सीरीज कैसी लग रही weekly current affairs तो कमेंट करके बताना पड़ेगा ना, तभी तो सीरीज चलती रहेगी, आगे भी आती रहेगी और ऐसी अमेजिंग क्वेश्चंस एमसीक्यू फॉर्म में मैं लाता रहूंगा। सीरीज पसंद आ रही है, कुछ हेल्प करना चाहते हो आप हमारे चैनल की ग्रोथ के लिए कुछ हेल्प करना चाहते हो तो देख सकते हो क्यूआर कोड यहाँ पर बना हुआ है। If you want to contribute to us आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। फोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। अगर आप हमें कुछ डोनेट करना चाहते हैं चैनल की ग्रोथ के लिए, क्योंकि आपकी हेल्प हो रही है, आपका एग्जाम क्वालिफाई हो रहा है, या तो आपके मार्क्स अच्छे आ रहे हैं, या तो आपको समझ में आ रहा है और आप केपेबल हैं, तो आप डोनेट कर सकते हैं। बट याद रखिएगा ये एक वॉलंटरी डोनेशन है। If you are not able to pay कोई बात नहीं, आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए, इससे भी हमारी हेल्प होती है। आप जैसा चाहें वैसे हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब कुछ लोग कहेंगे सर हमने आपके current affairs का वीडियो तो देख लिया, weekly current affairs, और याद भी कर लिए सारे क्वेश्चंस, रिवाइज भी कर लेंगे, आप इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देते हैं टेलीग्राम के ग्रुप में, है ना। टेलीग्राम का ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। But what about the subjects, what about polity, what about geography, what about history, इन सब्जेक्ट्स से क्या करें, इकोनॉमिक्स, current affairs के पूरा हमको पुराना current affairs भी पढ़ना है, क्योंकि हमारे एग्जाम में भाई जनवरी से पूछा जाएगा current affairs, january 2023 से वो सारी current affairs, वो सारा polity, geography, history, economics, environment, ये सब कहाँ से पढ़ें, साइंस कहाँ से पढ़ें। तो इसके लिए मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ, Handwritten Notes हैं, याद रखिएगा। इसका सैंपल आपको देखना है, मुझे व्हाट्सएप करो, सैंपल भेजूंगा। 14 बुकलेट्स हैं, घर तक कुरियर हो जाएंगी। अगर आप कुरियर नहीं करा सकते तो आप इसकी सॉफ्ट कॉपी भी ऑर्डर कर सकते हैं। इस नोट्स के बाद आपको एग्जाम क्रैक करना बहुत आसान होगा, क्योंकि मेरे लेक्चर्स देख रहे हो और ये नोट्स आपको मिल जाएं। सैंपल आप मुझे व्हाट्सएप करिए, मैं आपको सैंपल दूंगा। कॉलिंग नंबर भी आप कॉल भी कर सकते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और आपको याद रखिएगा, आपका डाउट होगा सर क्या हम Application से बाय कर सकते हैं, तो बिल्कुल आप Application से भी बाय कर सकते हैं। Application का नाम है Dewashish Classes, याद रखिएगा, नाम ऊपर मेंशन है, यही Application में नाम आप सर्च करिए। सर्च नहीं कर सकते तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Application का नाम दी-, अ, लिंक दिया हुआ है, डाउनलोड करो Application, वहां पर आपको हमारी क्लासेस अवेलेबल होंगी, याद रखिएगा सारी क्लासेस अवेलेबल हैं, नोट्स अवेलेबल हैं, हर चीज़ आप वहां से बाय कर सकते हो, याद रखिएगा। डायरेक्टली बाय करना चाहते हो, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, ऑलरेडी यहाँ पर भी आप देख सकते हैं मेंशन है, ठीक है। और आप चाहो तो आप नीचे से भी, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी कॉन्टैक्ट नंबर निकाल सकते हो, ठीक है। यूपीएससी की प्रिपरेशन करो, मैं फिर से बता दूं, लाइफ टाइम ऑफर दे रहा हूं, ठीक है। लाइफ टाइम में प्री भी है, मेंस भी है और आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट भी दे रहा हूं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। वो लाइफ टाइम अचीवमेंट याद रखिए, लाइफ टाइम जिस तरह बीसीसीआई अवार्ड में लाइफ टाइम मिला ना अचीवमेंट अवार्ड, वैसे ही लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको यूपीएससी का कोर्स दूंगा। जब चाहे आपका कभी वैलिडिटी खत्म नहीं होगी, आप लाइफ टाइम देखो, अपडेट होते रहेंगे लेक्चर्स, प्री मेन सब कुछ रहेगा उसमें, टेस्ट सीरीज सब कुछ रहेगा। तो उस कोर्स को एनरोल करने के लिए आप मेरे Application डाउनलोड करो, वहां पर आपको वो कोर्स अवेलेबल हो जाएगा, ओके। और वीडियो कैसा लगा वीडियो को जरूर बताइए, Application डाउनलोड करके रखो, तभी तो आपको सारी क्लासेस मिलती रहेंगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करो चैनल को। लोग नए आए हैं, एक बार जाकर जरा मेरे, अ, प्लेलिस्ट को चेक करो, एक बार प्रीवियस वीडियोस को देखो, आपको और मजा आएगा। हर दिन हम अपडेट करते हैं, हमारा चैनल हर दिन अपडेट करता है, इंपॉर्टेंट चीज़ों को पीडीएफ भी प्रोवाइड करते हैं, हर चीज़ें मिलते हैं। बस बदले में हम क्या चाहते हैं, आपसे बहुत सारा प्यार। और कमेंट सेक्शन में जो मैं क्वेश्चन पूछता हूँ उनको रिप्लाई किया करिए, सर्च करके रिप्लाई करिए, करिए, किया करिए, इसमें आपको याद हो सके, ओके। और जो लोग के पास टाइम कम है एटलीस्ट उन कमेंट्स को जरूर पढ़ा करें, क्योंकि आपके लिए बड़े बेनिफिशियल होते हैं, ओके। कोई डाउट क्वेरी हो जरूर बताइए। आपके बजट आने वाला है, तैयार होंगे आप, मंथली current affairs आने वाली, सब कुछ मैं बताऊंगा, बट उसके लिए इस वीडियो को लाइक करना जरूरी है, इस वीडियो को शेयर करना जरूरी है। जितने ज़्यादा व्यूज आएंगे उतने ज़्यादा हम अच्छे अच्छे इनिशिएटिव्स आपके सामने लाते रहेंगे। weekly current affairs की सीरीज कैसी लगी, ये मंथ हमने कंप्लीट कर दिया, आपको देखा होगा सारे वीक्स में आपको क्वेश्चंस कवर किए। इसको जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको सीरीज कैसी लगी। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।